नमस्कार, Vindhya टाइम्स में आपका स्वागत है। Madhya Pradesh में वैक्सीनेशन महाअभियान में इंदौर में सबसे ज़्यादा वैक्सीनेशन हुआ। अब इंदौर 100 प्रतिशत वैक्सीनेशन की ओर कदम बढ़ा चुका है। अब तक 75 प्रतिशत से ज़्यादा लोगों को पहला डोज लग चुका है। जहां प्रदेश सरकार इस चीज़ से खुश है कि इंदौर के साथ साथ तमाम जिलों में वैक्सीनेशन अच्छे से हो रहा है, वहीं दूसरी तरफ प्रदेश सरकार के मंत्री जनता को अजीब सलाहें दे रहे हैं। इसके पहले ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने भी पेट्रोल डीजल की बढ़ती कीमतों को लेकर जनता को सलाह दी थी और अब Madhya Pradesh की पर्यटन, संस्कृति और अध्यात्म विभाग की मंत्री उषा ठाकुर ने भी फ्री वैक्सीन लगवाने वालों को सलाह दी है। मंत्री उषा ठाकुर अक्सर अपने बयानों को लेकर सुर्खियां बटोरती हैं और एक बार फिर से उन्होंने बयान दिया, जिसमें उनका कहना है कि देश में 18 साल तक के लोगों को केंद्र सरकार फ्री वैक्सीन लगवाने की घोषणा कर चुकी है और लोगों को वैक्सीन लग भी रही है। ऐसे में जिन लोगों ने कोरोना की वैक्सीन के दोनों डोज लगवा लिए हैं, वे पीएम केयर फंड में दो सौ पचास रुपए के हिसाब से दोनों डोज के पाँच सौ रुपए जमा करें। उनका ये कहना है कि कोविड नाइन्टीन की वजह से व्यवस्थाएं प्रभावित हुई हैं, उन्हें पटरी पर लाने के लिए पैसे की ज़रूरत है। इसलिए मंत्री उषा ठाकुर ने प्रार्थना करते हुए कहा कि दोनों डोज लगवाने वाले पाँच सौ रुपये पीएम केयर फंड्स में जमा कर दें। मंत्री उषा ठाकुर ने कहा कि मैंने इस अभियान की शुरुआत कर दी है और अब सक्षम और समर्थ व्यक्ति भी इसमें जरूर जुड़ें। मंत्री उषा ठाकुर का बयान ऐसे समय में आया है जब कांग्रेस और कई राज्यों की आपत्ति के बाद केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय ने कोरोना वायरस की वैक्सीन की डोज राज्यों को मुफ्त में मुहैया कराने की बात कही और आगे भी लगाने की बात कही जा रही है। ऐसे में मंत्री उषा ठाकुर का यह बयान विवाद खड़ा कर सकता है।